जोहार, जार्खन में कोरोना के बढ़ते संकरमन को ध्यान में रखते हुए, सरकार ने कुछ महत्पून देने लिए हैं, इस संकरमन का चेन ब्रेक करना नितान तावश्यक है, जार्खन एक गरीब राज है, हमारी प्राथमिक्ता है जीवन और जेविका दोनों को सुरक्षित करना, एस संदर में हमने 22-4-2021 यानि परसों से 29-4-2021 तक स्वास्त, सुरक्षा, सप्ता का सभी को अनुपालन करने का निर्ने लिया है, और मुझे पूरा विस्वास है, इस स्वास्त, सुरक्षा, सप्ता के माध्यम से हम COVID-19 के चेन को ब्रेक करने में सफर लोंगे, इस स्वास्त, सुरक्षा, सप्ता में जो चीजें बंध होंगी, कुछ मैं आपको बता देना चाहता हूँ, बाकी आदेश के माध्यम से सभी को निर्गत किये जाएंगे, सभी जीलों में, सभी पत्रकारों को, सभी मीडिया चैनलों में, आविसक सम्मगरी की दुकानों को छोड़कर अन्य सभी दुकाने बंध रहेंगे, भारत सरकार, राज सरकार तथा नीजी छेत्र के चिन्हित कारियाले को छोड़कर सभी कारियाले बंध रहेंगे, किर्सी, उद्योग, निर्मान, एवंग खनन कार की गतिविदियां चलती रहेंगे, धार्मी कस्तल खुले रहेंगे, परंतु सरधालों का उपस्थिती में पर्तिबंद लगी रहेगी, कोई भी व्यक्ति अनुमति प्राप्त कारियों को छोड़कर अपने घरों से बाहर नहीं निकलेंगे, पांच से अधिक व्यक्ति का कहीं भी एकत्रित होना वर्जीत होगा, कोरोना संक्रमन को जन भागीदारी से ही रोका जा सकता है, ये हम सब जानते हैं, और ये आज के समय में ये नितान तावेशक है, और मेरा आप से अनुरोध है, तुरे राजवासियों से, इस महामारी को हम अपने राज से धूर बगाएंगे, अपने आस पडोस से धूर बगाएंगे, इसके लिए हमें निर्देशों का पालन कड़ाई से करना होगा, खुद भी करना होगा, और औरों को भी प्रेरिद करना होगा, इसलिए सरकार द्वारा निर्देश का पालन बिल्कुल आप सभी लोगों के सहयोग से ही सफल हो सकता है, इसलिए इस संक्रमन में सभी लोग की भूमी का सुनिसित हो, यह हमारी सोच है, और इसी संदर में ये निर्देश सरकार ने लिया है, और मुझे उमीद है कि आप सब लोग सुरक्षित रहें, आपके परिवार सुरक्षित रहें, आपके सहयोगी सुरक्षित रहें और हमारा राज सुरक्षित रहे, इसी आसा उमीद के साथ आप सब को मेरी और से पुना, बहुत बहुत धन्यवाद,